हाँ तो बच्चों, आज आपको कहानी सुनाएँगे एक लोमड़ी और एक कौवा की। लोमड़ी जंगल से गुजर रहा था। बेचारा बहुत भूखा था और दिल में सोच रहा था कि क्या खाएँ क्या खाएँ। आगे बढ़ता गया, अचानक उसे एक पेड़ के डाली पर एक कौवा नज़र आया और उस कौवे के चोंच में रोटी का टुकड़ा था और ये देखकर लोमड़ी सोचा कि इसे किस तरह करके ठगा जाए। चलो आगे बढ़ते हैं। और आगे जाने के बाद लोमड़ी कौवा से कहा कि अरे भैया कौवा, तुम इतने खूबसूरत हो और इस जंगल के सबसे खूबसूरत चिड़ियों में से हो और तुम्हारी आवाज़ इतनी मीठी है, तुम इतना मीठा स्वर से बोलते हो। अरे भैया, आज एक तुम गाना सुना दो, मेरा दिल तो कुछ कुछ कर रहा है। अगर तुम मुझे तुम्हारी मधुर आवाज़ से एक गाना सुना दो तो मैं बहुत खुश हो जाऊँगा। कौवा भी सोचा, वाह, आज तक तो कोई ने मुझे तारीफ़ नहीं किया, कोई भी मेरा तारीफ़ नहीं किया, लेकिन ये बेचारा लोमड़ी आज मेरा इतना तारीफ़ कर रहा है तो क्यों ना मैं एक गाना गाकर सुनाऊं। और कौवा भी अपना आवाज़ से जैसे ही अपना गाना शुरू किया, बस उसके चोंच में जो रोटी का टुकड़ा था वो गिर गया और ये चालाक लोमड़ी उस रोटी को, रोटी के टुकड़े को लिया और बोला, अरे भैया कौवा, आप गाते रहो, मैं चला मैं चला, हा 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 हा।